अरे वेलकम टॉल साथ ही एक जाम फायरटर नमर पर आप सभी का हारदिक स्वागत है JPC PT एक जाम 2024 के क्लासिट में आप सभी का स्वागत है जहां पर हम दोग GSP1 की क्लासिट कर रहे हैं आज हम दोग फिर से नए हमस्ट्री का सकते वन लाइनर कम प्रिभिएस यर क्कॉस्चन को सालब करेंगे जहां पर हम आप देखेंगे 250 वन लाइनर आपको मिलने वाला है और यह वन लाइनर प्रिभिएस यर जो चाहे हो चेल्स में लेक्चर्स देके फिर क्लासिस का क्वस्चन कराना अभी कम समय में पॉसिबल नहीं है और हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है यहां पर बहूत जारा अंडरेस्ट्री के ज़रुत नहीं होती है इसलिए आप ऐसे ही करके आप त्यारी को कम्प्लीट कर सकते हैं क्यों एकोनोमिक्स जिओग्रफी ऐसे ही चलते रहेगा और सारे पेपर आपके कंप्लीट हो जाएंगे इतने कम समय में और फिर भी आप सिलेबस के काफी करीब हो जाएंगे कि मेरा सिलेबस इतना पर्षन कंप्लीट है चलि स्टार्ट करते हैं ज्यादा समय नहीं लेते हुँ आ से वह representative के यहांद से क्लाश हो रही कि संदे को प्रेश्ण हो इंडिया की कि आ परेस होने वाले हैं संदे को चलिए पहले प्रसन पाथे हैं दिवान एक हरात किस काम के लिए लग भीभाग था दिवान ये खेरात करते हैं कि ये खेरात की चीज है खेरात मतलब हो गया दान भीभाग था ये जनकल्यान और दान भीभाग था ये जनता को दान दिया जाता दिवान ये खेरात के माद्यम से तो जनकल्यान के लिए भीभाग बनाया था और लोगों को दान दिया जाता था यानि जनकल्यान के लिए ये कारी किया जाता था दिवान ए खेरात अलग भीभाग था किस काल के लिए दान पुन्न के लिए और जिरुवत मंदों को दान दिया जाता था धियोस्तुलर ने इसे बनाया था अगला गुलाम वंस की काल में दिल् के लिए आगे बाते हैं किस सासक ने निश्चित को उलेमा वर्क पर भी लागु किया जी हाँ जो नया एक सिधान था है उससे उलेमा नहीं बच सकते उलेमा को जो कुछ भी से साधिकार मिलेते वो शारे खतम कर दिये किसने महुमद बिंतुगलक ने किया था लेकिन हाँ शत्ता के जब इनका का सकते अंतिम दोर था वो फिर वहां से इन सभी निर्ने को ने बदल दिया और वो एकता से कर सकते हैं ऐसा करने लगे जो कि इस्लामी सासक करता है वो लास्ट मांत में क्या हो गए थोड़ा धर्मीर पेक्ष्टा से हटके वो था क्रूर सासक के रूप में परिनत हो गए थे लेकिन स्टाटिंग में ने बहुत ही शांदार ये सारे कारियों को क किया था नियाइक सिदान्त को उलेमा पर भी थोप दिया था और उलेमा को सोधनता नहीं दी उन्हें जो योगिता के अधार पर जो काम अच्छा लगता था राद जी के लिए जचा करते थे चलिए आगे बढ़ता है मसाहत कर्द क्या है मसाहत बहुत सब मिलता है निधार पर कर का निधार्न करना क्या कहते है उसको मसाहत वकील ए सुल्तान एक नया विभाग बना वकील ए सुल्तान इसके अस्थापना किसके सासनकाल में होई तो महमूद तूगलक है ना महमूद तूगलक महमूद तूगलक बोले तो आपको महमद बिन तूगलक भी बो के लिए आगे बढ़ते हैं सिकंदर लोदी के इक्तदारी वैस्ता में सबसे बड़ा परिवर्टन क्या हुआ इक्तदारी एक्ता क्या होता है किसी अधिकारी को उसका जो वेतन है उनको जो राजय से मिलना था उसके बदले वो उसको जमीन का टुकुला दे दिया जाता था औ जो इक्तदारी वैस्ता में क्या परिवर्थन हुआ सिकंदर लोदि के काल में अब है कि जो इक्तदार होते थे जासे किसी प्रान्त में छोटा सा प्रमान लेकोई अधिकारी है उसила प्रांत दे दिया गया इस प्रान पर उसे सासन करना उसको बोला जाता है मुपती कहहीं जton your जमिन का टुकौा है यह उगा इकता इकता क्या मिक्तार either सब्सक्तार सी या मुपती या मुपती या मुपती निए मुपती या व्या ह्याही loosely होग Iya यही परियूरतन हुआ कि मुप्ती को ही वजबदार कहने लगा तो आपका वह इक्तिदार मुप्ती वजबदार तीनों टर्म एक ही व्यक्ति के लिए उप्योग किया जाता था बस उसको अलग लग समय अलग लग नामों से जाना जाता था जिल आगे बढ़ते हैं अगला किस स्ल्टान सैनिकों को भू अंदान के स्तने पर नगद वेतन देने की पर्था चलाएं बहुत ही लेकिन आप इकता नहीं आप उसे नगद वेतन दिया जाने लगा नगद वेतन किस ने सुरू किया तो अलाओ दिन खिल जी ने और यही उसकी सफलता का सबसे बड़ा राज था दिल्ली इस्थित सिरी का खिला है ना सिरी फोट हजार सतुन राजमहल के निर्मान का स्रे किसे ह दोनों ही सिरी का किला यह 16oton राजमहल यह दोनों अलाओ दिन खिल जी ने बनाए थे चली को प्रकेस्चन numr211 मोहाँमद बीन तुगलक की मत्यों शिंद के थट्टा में हुई थी शिंद के थट्टा में भारत का पर्थम मुस्लिम सासा कौन था जिसने भूमी की वास्तियुक आय पर राजस निश्चित किया भारत का पर्थम मुस्लिम सासा या दखेगा जिसने भूमी की वास्तियुक आय के अधार पर अगे बढ़ते हैं किस सल्तनत काल दिन सासक को मिनाज ने हातीम ताई की संग्या इसलिए दी क्योंकि यह बहुत बड़े दातार थे दान करते थे अगे बढ़ते हैं फिरोज दुगलक ने गुलामों का अलग विभाग बना रहा था उसका नाम क्या था जैसे अभी पहले हैं दुगलक देखा दिवाने खेरात किसने बनाया था फिरोज दुगलक ने वो दान पुन्नी के लिए जनकल्यान के लिए था इसी पकर गुलाम बहुत ज़्यादा इसके काल में गुलाम थे उन गुलामों के लिए भी अलग डिपार्टमेंट बना दिया इस डिपार्टमेंट का नाम था विभाकरम दिवाने बंदगानी या दिवाने बंदगान तुर्की सुल्तानों में वह कौन पहला सा सकता जिसने वितिया और रादस सुधारों में गहरी लूची लेने वाले पहले शाषक कौन रहे पहले तुर्की सुल्तान अलाहुदिन जिन्होंने इस विशय में घहरी रूचिली थी किस मुगल को खलीफा ने समान सुचक चोंगा में दिया था ना किस मुगल को खलीफा ने समान सुचक चोंगा दिया था मुगल यहां पर नहीं होगा किस सुल्तान को कह सकते हैं मुगल तो बहुत बाद में थे तो यहां पर मु तो बलबन को दिया था चोंगा या दखिए का चोंगा किसको दिया था बलबन को रजिया में राजा के सभी गुन थे परंतु वह सही लिंग की नहीं थी इन पंक्तियों के लिखक कौन है मिनाज उस सिराज रजिया में जिस प्रकार सासक के सभी गुंते फिर भी वो और सफल रहे स्रिफ चार साले उन्होंने सासन की आउस उस दौर में भी वो बिद्रों में पड़ी रही है तो और अंतरता उसे गड़ी से हाथ धोना पड़ा उनके मिर्ति भी हो जाती है इन सभी के कारण मिनाज उस सिराज ने लिखा है कि रजिया में सासक के सभी गुंते ना रजिया सासक जो होना चीए उसमें सभी गुंते लेकिन वह सपल रहे क्योंकि वह एक महिला थी यानि उसकी नहीं थी वह पूरूस होते ज़रूर एक अच्छे सासक के रूप में उसका नाम ले जाता है तो मुप्ति लिखा गया है लेकिन आपको मुप्ति पढ़ना है एक्तिदारों को मुप्ति एक्तिदारों को आपका मुप्ति कहा जाता था और सिकंदर लोदी के कालम उसको क्या कहते थे वज़दार हाना वज़दार मुप्ति मुप्ति हाना मुप्ति कहा जाता था या वज़ किस वंस ने तुर्की अमीरों को हमेशा के लिए सरकार सलग कर दिया लोधी क्या थे अफगान थे यह तुर्क नहीं थे अफगान थे तो अफगानी सत्ता जब अस्थापित हो जाती तो अपने ही लोगों को रखेंगे तो यह अफगानेों को और भारते मुसलमानों को किया सत्ता से मुहमत तुगलग द्वरास्था पे दिवाने कोही मुहमत तुगलग ने भी अलग डिपार्टमेंट बनाया था दिवाने कोही इसका सम्वन किस से था तो दिवाने कोही का सम्वन किसी से था ना किसी बैवसास दाने के लिए अलग विभाग बनाया था दिवाने को ही किसी से गाजी मलिक अथवा गया सुदिन तूगलक या तूगलक गाजी इन तरन तेरा सबीस में किस नाम से दिली का सुल्तान बना गाजी मलिक यो की श्यान परमुक थे सिनापती थे गाजी मलिक अथवा इसको तूगलक गाजी भी बोलते थे तेरा सबीस में इन्होंने स्थापना कि तो किस नाम से गर्दी पर यह वेठे तो तो एंग्श उदिन सव्सक्राइब करत दकूद्बारत की विजएह गया पर किस ने किया जोना क्वा ने अला मुहमद बिन तुगलक को ही क्या बोलते हम लोग जोना खां उसी का दूसरा नाम था जोना खां ने जक्षिन भारत की जीत का विजय किया उसे जीत को पूरा किया और एक करका सक्क यही दिली संद्नात का पतन का कारण भी बना क्योंकि इतना बड़ा समराज पर नियंदन कर प डिली का काजी बनाया गया था किसने मुहमद बिन तुगलक ने अफ्रिकी यात्री इवन बतुटा 1333 में आया था किसके काल में मुहमद बिन तुगलक के काल में आया था और उसने इसे दिली का काजी भी बनाया था चीन भी भेजा था राजदूत के रूप में आगे इव्रन बड़न से लिल घ् rejection लियकर महें है कैना अपको 13 कोई बात नहीं दोन नहीं निखेगा के लोग किताबों में अलग लग मिलता है जब महम्मुद महमूद ने महत्रा पर आक्रमन किया उसाम का सासक कौन था तो इन दिल्ली की ा जामई का Nirmạn महमुद गजनेवी ने कहां करवाया मस्जिद ए जामी मस्जिद ए जामी का निर्मान महमुद गजनवी ने गजनी में कराया थे जाकर अलप्त गीन और सुबुक्त गीन में क्या संबन था तो अलप्त गीन के ये गुलाम थे सुबुक्त गीन तो आपका मालिक और गुलाम का संबन था कि सियासत नामा किस सदी की पुस्तक है दस्वी सदी के इसके लेखक थे आपके निजाम उल उसन इसके लेखक थे सियासत नामा के किस खलीफा ने महमुद गजनी को यमिनुद दोला की उपादी से समानित किया किस खलीफा ने महमुद गजनी को यमिनुद दोला की उपादी से समानित किया जैसे कि महमुद गजनी की उपादी है यमिनुद दोला तो यामिनुद्दोला की उपादी किस खलीफा ने उसको दी थी तो कादीर खलीफा कादीर ने महमुद गजनेवी को यामिनुद्दोला की उपादी दी थी नरायनपूर पर महमुद गजनेवी ने कब आकरमन किया नरायनपूर पर 1002 इस्यू में किया था के लिए आगे बढ आसिम ने जो अरब आकरमन कारी थे इन्होंने यहां आकरमन किया उसमें महां के साथ सकते जैसिंग शिंद में इसलाम धर्म किस माध्यम से फेला शिंद में इसलाम धर्म का परसार हुआ किस माध्यम से मुस्लिम वयपारियों और मुल्वियों के दोरा मुस्लिम वयपारियों और मुल्वियों के दोरा ये शिंद मतलब 712 में जो अरबों ने आकर्मन किया था अरब मुस्लिम आकर्मनकारी ने उस समय की बात हो रही है ना उस समय सिंद पर जो इसलाम धर्म फैला किस्ते फैला मुस्लिम वेपारी भी आए और मौल भी आए उसके माध्यम से इसलाम धर्म का परसार हुआ सिंद में आगे बढ़ते हैं महमद बिन कासिम ने कहां होकर सिंद पर आकर्मनके यानि किस रूट से वह आये थे किस रास्ते से सिंद आये थे महमद बिन कासिम तो सिराज और मकरान होकर आये थे सिराज और मकरान होते हुए महमद बिन कासिम आपका सिंद पर आये थे किताबल मसालिक बाल मसालिक पुस्तक किसकी है इबन खुर्द धबे मुhmr 3 में भू राजस्ट बढ़ा देने के कारण हुए और विश्देट्र विवर्ण परकश्पात क्या है मुhmr 208 टूग्लक थैक्स को बढ़ा दिया थीज़ाब क्या दो नदियों के बीच की उपजाओ चेत्र को दो बोलते हैं दो लोब में जब ठेस्नों ने क्या जाकि आप विद्रो किया इस विद्रो का वर्णन किया है जियाओदिन भरनी ने लेकिन उनिये पक्षपातपूर्न तरीके से किया है और कर सकते सुल्तान मुहमद बिन तुगलक की सिकायद किये अगे बढ़ते हैं मिनहाज शिराज किसके दरबारी कवी थे तो मिनहाज शिराज आपके नासुरुदिन महमुद के दरबारी कवी थे जो कि गुलाम वन्स के थे गुलाम वन्स के सासक थे नासुरुदिन महमुद इसी के समय मिनाज चिलाज इसके दरबारी के भी भुआ करते थे किसके साथ कालोव है डिवान अर्ज नामा के अलग बिभाग बना डिपार्टमेंट बना ये बल्वन के क्या चीजिए लिए था यह भी पूछा सकता है सेन विभाग इसके परमुक होते तो सेना का परमुक हुआ करता था इस विभाग को बलवन ने बनाया था ताकि सेना मजबूत हो सके अगला है अलावदिन के किस तेना पती ने यादव राजा रामचंद को प्राजित किया दख्यनभाद को किसी ने जीता था वो थे मलिक काफूर यहां एंसर क्या हो जागा मलिक काफूर तो अलावदिन के किस सिनापति ने यादव राजा रामचंद को प्राजित किया जो कि आपके देवगरी के सास्कते तो इससे प्राजित किया था किसने मलिक काफूर ने खु पहले भारतिया जो हिंदू धर्म बवस्था थी उसमें वह सुद्र के सुद्र थे इसलिए वह इसलाम में चले गए थे इसलाम धर्म को अपना लिया था और अंता वह गदी पर भी कुछ दिन रहा लेकि बाद में उसके हत्या कर दी गई अपर भारतिय मुस्लमान है था उसे अंतो इसके में वह एक उससा आट की साह सब्सक्राइब और आप भी चाहते हैं जी अपीपेशन को सांदार तरीके से कर सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना है बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके आल बटन को क्लिक कर लेना है क्योंकि यहां पर क्लासे की वीडियो सब्सक्राइब कर देंगे सारे क्लासे का लब लए है और हमारे साथ जूडने के लिए ह आपको सब्सक्राइब कर देंगे bell icon को press click all button को click कर देंगा और सारे क्लासिस का अवलावले सकेंगा thank you thank you very very much for watching this video and connecting to jump fighter number one